हिंद साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो सभी साथी एक बार वीडियो को लाइक कर देंगे। और दोस्तों स्टार्ट हो चुका है आज का ये सेशन। ये क्लास रात्रि 9 बजे रोज होती है दोस्तों अपनी ये क्लास, ठीक है। और दोस्तों अभी तक अगर आपने self study classes app download नहीं किया है तो ऐप जरूर डाउनलोड कर लें। अगर आप दोस्तों बिल्कुल फ्री में टेस्ट सीरीज देना चाहते हैं, प्रैक्टिस करना चाहते हैं तो self study classes app download कर लो, जहां पर दोस्तों सप्ताह में 2 दिन 20-20 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है, है ना। कौन कौन से दिन? रविवार और गुरुवार को 20-20 टेस्ट सीरीज करवाई जाती है। तो बहुत सारे टेस्ट भी उपलब्ध हैं, आराम से आप फ्री में दे सकते हो, है ना। और साथियों जिन भी साथियों को पेड कोर्स में एडमिशन लेना है, निचोड़ क्लास में एडमिशन लेना है, है ना, अभी निचोड़ क्लास की लाइव क्लासें चल रही हैं दोस्तों, तो आप भी एडमिशन ले सकते हैं और अध्ययन कर सकते हैं। लेकिन आपको सबसे पहले self study classes app download करना पड़ेगा, ठीक है। साथ ही दोस्तों 1 जुलाई से चतुर्थ बैच स्टार्ट हो रहा है। इसके बारे में हम बता दें आपको कि 1 जुलाई से अपना चतुर्थ बैच स्टार्ट होने वाला है। और दोस्तों जो चतुर्थ बैच स्टार्ट होगा इसकी जो लाइव क्लासें चलेंगी शाम को 5 बजे लाइव क्लास चलेगी एक, और दूसरी क्लास चलेगी शाम को 6:30 बजे, ठीक है। तो 5 वाली क्लास में दोस्तों क्या पढ़ेंगे हम? गद्य साहित्य को पढ़ेंगे, और 6:30 वाली क्लास में हम पद्य साहित्य को पढ़ेंगे। यानी कि बिल्कुल शुरुआत से अध्ययन करने का आपका मौका है और बहुत अच्छा अध्ययन आप कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो शाम को 6:30 वाली लाइव क्लास में आपको शुरुआत से हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन के स्रोत से लेकर के आदिकाल, भक्तिकाल, रीतिकाल, ऐसा अध्ययन आपको करवाया जाएगा, ठीक है। तो जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो एडमिशन लेकर के अध्ययन कर सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दें दोस्तों। और एक अभी बड़ा ऑफर आपके लिए है, और वो बड़ा ऑफर है दोस्तों कि अब आपको 4000 3000 फीस नहीं भरनी, अब आपको मात्र 1099 में एडमिशन मिल जाएगा। और ये एडमिशन दोस्तों आपके लिए 1 साल तक पूरा वैलिड रहेगा, ठीक है। तो अभी डाउनलोड करें सेल्फ स्टडी क्लासेस, और TGT PGT वाले जो भी हमारे साथी हैं जुड़ जाएं। निचोड़ क्लासें भी आपको मिलेंगी, विस्तृत अध्ययन वाली क्लासें मिलेंगी, ट्रिकी वीडियो मिलेंगे, है ना, डाउट्स क्लियर वाले वीडियो, और दोस्तों बहुत सारे टेस्ट भी आपको मिलने वाले हैं, ठीक है। तो मैं तो कहता हूं जितने साथी हैं और दोस्तों एग्जाम के लास्ट टाइम में सभी लोग एडमिशन लेकर के पढ़ें, बिल्कुल सस्ता कोर्स आपके लिए, ठीक है। तो सभी एडमिशन आज ही एडमिशन ले, कल से दोस्तों बैच स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। लेकिन ऑफर आपके लिए अभी है, ठीक है। बहुत बढ़िया, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। और कल मैंने आपको बताया था कि पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है, ये क्वेश्चन आपको दिया था। इस क्वेश्चन का नाम आपको बताना है। बताइए, पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है?
फटाक से आपको चयन करना है। और दोस्तों ये क्लास अपनी रोज 9 बजे होती है, आपको चयन करना है पर्णदत्त जयशंकर प्रसाद के किस नाटक का पात्र है। ये चैलेंज क्वेश्चन आपके लिए कल दिया गया था, अब आपको बताना है। और बहुत सारे लोगों ने बिल्कुल सही बताया है कि सर ये जो नाटक है ये नाटक जयशंकर प्रसाद के हैं, है ना। लेकिन पर्णदत्त जो है ये स्कंद गुप्त नाटक का पात्र है। कौन से गुप्त का है? स्कंद गुप्त नाटक का पात्र है। वेरी गुड, 3 नंबर आपका बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है पर्णदत्त तो आपका हो गया दोस्तों। यहां पर आइए, कविता क्या है निबंध के लेखक कौन है? अच्छा क्वेश्चन, कविता क्या है ये निबंध किसका है? कविता क्या है निबंध के लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, या फिर दोस्तों अध्यापक पूर्ण सिंह, या फिर कुबेरनाथ राय। ये बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, कविता क्या है निबंध के लेखक कौन है? बताइए, कविता क्या है निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं? कविता क्या है निबंध के लेखक कौन माने जाते हैं? देखते हैं कौन कौन सही उत्तर बताता है। बहुत सारे लोग हैं, सही उत्तर आपको बताना है। राइट आंसर बताया है कि सर रामचंद्र शुक्ल, यानी कि आपका जो 1 नंबर है वो बिल्कुल सही है। कविता क्या है ये निबंध है रामचंद्र शुक्ल जी का, ये number right answer, very good. निठल्ले की डायरी नामक हास्य व्यंग्य निबंध संग्रह के लेखक कौन है? निठल्ले की डायरी आपको बताना है दोस्तों। निठल्ले की डायरी हास्य व्यंग्य है ना नामक हास्य व्यंग्य निबंध संग्रह के लेखक कौन माने जाते हैं? निठल्ले की डायरी नामक हास्य व्यंग्य निबंध संग्रह के लेखक कौन है? हरिशंकर परसाई, अध्यापक पूर्ण सिंह, कुबेरनाथ राय या फिर श्रीलाल शुक्ल। ये निठल्ले की डायरी तो कई बार पूछा गया। ये नामक हास्य व्यंग्य किसका निबंध संग्रह है ये भी आपको चयन करना है। और अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, निठल्ले की डायरी में आपने बिल्कुल सही आंसर चयन किया है कि सर ये जो निठल्ले की डायरी है, ये निठल्ले की डायरी हरिशंकर परसाई आप लगा दो, 1 नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। जिन्होंने 1 नंबर बताया हरिशंकर परसाई वो बिल्कुल सही है। निठल्ले की डायरी नामक हास्य व्यंग्य निबंध संग्रह के लेखक हैं Harishankar Parsai, very good answer. संपत्ति शास्त्र के लेखक कौन है? संपत्ति शास्त्र बताइए, संपत्ति शास्त्र। और एक पूछा जाता है प्रेम संपत्ति लता, एक पूछा जाता है दोस्तों प्रेम संपत्ति लता, एक प्रेम संपत्ति लता पूछा जाता है, इसका भी आपको बताना है। और एक पूछा जाता है संपत्ति शास्त्र, तो संपत्ति शास्त्र के लेखक सबसे पहले आपको बताना है। तो बताइए श्रीधर पाठक हैं क्या? बोले सर ये तो स्वच्छंदतावाद के प्रवर्तक हैं। श्रीलाल शुक्ल हैं, बोले सर इनकी रचना तो राग दरबारी है।
महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं क्या? बोले सर सही पकड़े, बिल्कुल महावीर प्रसाद द्विवेदी हैं और 3 नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, है ना। लेकिन एक क्वेश्चन और आपका आ गया है जो आपकी परेशानी दोस्तों बढ़ा देगा, और वो क्वेश्चन कौन सा है? प्रेम संपत्ति लता ये किसकी रचना है, ये आपको बताना है। शायद ही आज ही पढ़ी थी अपन ने, प्रेम संपत्ति लता के रचनाकार कौन है, और देखते हैं कौन बता पा रहा है। बहुत बढ़िया आंसर, बोले सर ये प्रेम संपत्ति लता ठाकुर जगमोहन की रचना है। किसकी है? ठाकुर जगमोहन की। और संपत्ति शास्त्र के रचनाकार महावीर प्रसाद द्विवेदी, है ना। 1903 में ये क्या बन गए थे? 1903 में बन गए थे सरस्वती के संपादक, है ना। मध्यकालीन बोध का स्वरूप के लेखक कौन है? मध्यकालीन बोध का स्वरूप ये किसकी रचना है? श्रीधर पाठक, श्रीलाल शुक्ल, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर रामचंद्र शुक्ल। मध्यकालीन बोध का स्वरूप के रचनाकार कौन माने जाते हैं? उत्तर क्या हो जाएगा आपका? मध्यकालीन बोध का स्वरूप ये किसकी रचना है, ये रचना आपको बतानी है। जिन भी साथियों ने अभी तक self study classes app download नहीं किया दोस्तों, वो प्ले स्टोर में जाएं, self study classes app download कर लें। 2020 टेस्ट सीरीज फ्री होती है आप लोगों के लिए, आप कर सकते हैं, ठीक है। तो यहां पर आपने 17 का आंसर बताया है कि सर मध्यकालीन बोध की जो रचना है ये रचना किसकी है? महावीर प्रसाद द्विवेदी की, यानी कि 3 नंबर आपका सही हो जाएगा। द्विवेदी जी, है ना। आपको पता है दोस्तों कि द्विवेदी युग आपको पता है, है ना, द्विवेदी युग का नाम द्विवेदी युग के महावीर प्रसाद द्विवेदी के नाम पर पड़ा। और आपको एक क्वेश्चन दिया जाता है कि द्विवेदी युग को जागरण सुधार काल किसने नाम दिया है, ये भी आपको बताना है, अपन ने पढ़ा था, बता देना जल्दी। निषाद बांसुरी के रचनाकार कौन है? निषाद बांसुरी ये किस रचना विधा बताना है दोस्तों, रचना विधा कौन सी रचना विधा है? निषाद बांसुरी की रचना विधा क्या है? रचना विधा बताना है। कहानी है, रेखा चित्र है, संस्मरण है या फिर ललित निबंध है, बताइए। निषाद बांसुरी की रचना विधा क्या है, बताइए। बहुत बढ़िया। और विधा आपको बताना है। जागरण सुधार काल तो सभी लोगों ने बता दिया कि सर जागरण सुधार काल कहा है नगेंद्र ने, नगेंद्र ने कहा, वेरी गुड, है ना, बिल्कुल सही है। तो यहां पर निषाद बांसुरी दोस्तों ये ललित निबंध है, ये ललित निबंध है, यानी कि आपका जो डी नंबर है वो बिल्कुल सही है, है ना। अब आपको बताना है कि ये ललित निबंध किसका है, जल्दी से बताएं कमेंट में। और ये ललित निबंध है, है ना, वेरी गुड।
अगला क्वेश्चन आपको बताना है, समस्या पूर्ति किस युग की विशेषता है? बहुत अच्छा क्वेश्चन, समस्या पूर्ति किस युग की विशेषता है? भारतेंदु युग की, द्विवेदी युग की, छायावाद युग की या फिर प्रगतिवाद युग की? समस्या पूर्ति किस युग की विशेषता मानी जाती है? कल से दोस्तों आपका नया बैच स्टार्ट होगा। निचोड़ क्लास जो होगी वो होगी दोपहर 2:30 पर, है ना। शाम को 5 बजे वाली यथावत क्लास चलेगी। शाम को 6:30 बजे वाली जो क्लास है उसमें हिंदी साहित्य के इतिहास को हम शुरुआत से पढ़ेंगे, है ना। समस्या पूर्ति किस युग की विशेषता है ये आपको बताना है। आज ही हमने दोस्तों बताया था आपको कि समस्या पूर्ति जो है ये भारतेंदु युग की विशेषता है, यानी कि आपका जो एक नंबर है वो बिल्कुल सही है। और यहां पर आपका उत्तर हो जाएगा दोस्तों समस्या पूर्ति आपका द्विवेदी, है ना। समस्या पूर्ति नहीं, जो इतिवृत्तात्मकता है, इतिवृत्तात्मकता ये द्विवेदी युग की विशेषता है, ठीक है। समस्या पूर्ति तो आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, यहां पर भारतेंदु युग सही हो जाएगा, है ना। अगले क्वेश्चन है, भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था? बहुत बढ़िया क्वेश्चन। भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था? भारतेंदु युग का कौन सा कवि बताना है, जल्दी बताएं, सभी लोग बताएंगे। यहां पर बताना है भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित था, जल्दी से बताएं, सभी लोगों को बताना है। उत्तर क्या हो जाएगा? प्रश्न क्रमांक 120 का उत्तर आपको चयन करना है। उत्तर क्या हो जाएगा? जल्दी से सभी लोग चयन करेंगे। भारतेंदु युग का कौन सा कवि पुष्टि मार्ग में दीक्षित है, इसका आंसर आपको बताना है। और सभी को पता है कि सर ये जो रचना है ये रचना है भारतेंदु हरिश्चंद्र की, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र की रचना है, ये बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया आंसर, ठीक है। यहां पर आते हैं दोस्तों, ठीक है, यहां पर आपका भारतेंदु हरिश्चंद्र बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं, है ना। बिल्कुल ये सही है, मध्यकालीन स्वरूप का इसको थोड़ा सा सुधार लेना दोस्तों। यहां पर महावीर प्रसाद द्विवेदी नहीं, यहां पर हजारी प्रसाद द्विवेदी होना था, ठीक है। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी, इसको स्वरूप सुधार लो, बिल्कुल सही है, बहुत बढ़िया, है ना। ये हजारी प्रसाद द्विवेदी होना था इसका, ये बिल्कुल सही है, ठीक है। मध्यकालीन बोध का स्वरूप, मध्यकालीन बोध का स्वरूप ये हजारी प्रसाद द्विवेदी होना था, ठीक है, बहुत बढ़िया। ऑप्शन में से यहां पर नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अगला क्वेश्चन यहां पर आ जाते हैं, ठीक है, वेरी गुड।
दोहा कोश किसकी रचना है ये आपको बताना है। बताइए दोहा कोश किसकी रचना है, फटाफट से बताएंगे। अगला क्वेश्चन आपके लिए, दोहा कोश किसकी रचना है? दोहा कोश के रचनाकार कौन है बताएं। दोहा कोश किसकी रचना है इसका भी आपको चयन करना है। और यहां पर सभी लोगों को पता है कि सर ये दोहा कोश जो रचना है ये सरहपाद की रचना है। किसकी है? सरहपाद की, ठीक है। इसको भी अपन को याद रख लेना है, ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। अगला क्वेश्चन है गोरखबानी का संपादन किसने किया? गोरखबानी का संपादन आपको बताना है, सभी लोग बताएंगे। यहां पर आपको गोरखबानी का संपादन बताना है दोस्तों, ये संपादन किसने किया? गोरखबानी का संपादन किसने किया बताइए। गोरखबानी का संपादन किसने किया था? आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, राहुल सांकृत्यायन ने, पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने या फिर रामचंद्र शुक्ल ने? ये भी आपको चयन करना है। जल्दी से सभी लोग बताएं उत्तर क्या हो जाएगा। और बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है, गोरखबानी का संपादन जो किया है दोस्तों वो किया है किसने? डॉक्टर पीताम्बर दत्त बड़थ्वाल ने, यानी कि 3 नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया आंसर। अगले क्वेश्चन की ओर हम बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन है पद्मावत में उल्लिखित राजा रतन सेन कहाँ के राजा थे? पद्मावत में उल्लिखित राजा रतन सेन कहाँ के राजा थे ये आपको बताना है। बताइए फटाक से बताना है आपको, उत्तर क्या हो जाएगा। और बहुत बढ़िया आंसर है कि पद्मावत में उल्लिखित जो राजा रतन सेन थे वो कहाँ के दोस्तों राजा थे? तब आपका उत्तर होता है कि सर ये चित्तौड़गढ़ के राजा थे, यानी कि आपका जो 1 नंबर है वो बिल्कुल सही हो जाता है, 1 नंबर राइट आंसर हो जाता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे हम। अगला क्वेश्चन है कीर्तिलता की भाषा क्या है? फटाक से आपको बताना है, ठीक है, और जल्दी बताएं कीर्तिलता की भाषा क्या है। कीर्तिलता की भाषा क्या मानी जाती है ये आपको चयन करना है। उत्तर क्या हो जाएगा?
और बहुत अच्छा क्वेश्चन है कि सर कीर्तिलता की जो भाषा है वो भाषा है अबहट्ट, बिल्कुल सही है, अबहट्ट आपका बिल्कुल सही है, है ना। अबहट्ट इनकी कीर्तिलता और कीर्ति पताका दोस्तों, अबहट्ट राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहां पर, अष्टछाप के प्रमुख कवि नंददास किसके शिष्य थे? यानी कि नंददास के गुरु का नाम क्या था? नंददास के गुरु का नाम क्या था? नंददास के गुरु का नाम क्या था, ये आपको बताना। 125। अष्टछाप की स्थापना सभी लोगों को पता है कब हुई थी? 1565 में हुई थी, है ना। लेकिन दोस्तों आपको ये चीज भी पता है कि जो अष्टछाप की स्थापना 1565 में हुई थी, है ना, इसमें नंददास भी शामिल थे। अब नंददास शामिल थे तो नंददास के गुरु का नाम क्या था ये भी आपको बताना है। नंददास के गुरु का नाम क्या है जल्दी से कमेंट में लिखें और उत्तर चला जाएगा। अष्टछाप के प्रमुख कवि नंददास के गुरु का नाम था दोस्तों क्या? विट्ठलनाथ। क्या था इनके गुरु का नाम? इनके गुरु का नाम था विट्ठलनाथ। 2 नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है, हिंदी साहित्य में रीतिकाल को श्रृंगार काल किसने कहा? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। हिंदी साहित्य में रीतिकाल को श्रृंगार काल किसने कहा, बताएं जल्दी से। हिंदी साहित्य में रीतिकाल को श्रृंगार काल किसने कहा? वीडियो को एक बार लाइक जरूर करना दोस्तों, अपने मित्रों तक शेयर कर दो जल्दी जल्दी से। रीतिकाल को श्रृंगार काल कहने वाले जो विद्वान हैं वो कौन हैं, जल्दी बताएं। और बहुत बढ़िया आंसर है कि सर श्रृंगार काल जो कहा था वो कहा था विश्वनाथ प्रसाद ने, विश्वनाथ प्रसाद मिश्र ने कहा था। यानी कि आपका 3 नंबर जो है वो बिल्कुल सही हो जाएगा, 3 नंबर बिल्कुल सही है, ठीक है। अगला क्वेश्चन चलते हैं। अब अलंकृत काल भी आपको पता है दोस्तों, अलंकृत काल किसने कहा था? मिश्र बंधुओं ने, है ना। भूषण बिनुना ब्राजिए कविता बनिता मित्त, ये कथन किसका है? भूषण बिनुना ब्राजिए कविता बनिता मित्त, ये बताना है ये कथन किसका है, ये कथन किसका है? भूषण बिनुना ब्राजई कविता बनिता मित्त, ये जो कथन है ये कथन किसका है, ये भी आपको बताना है। लिखें जल्दी से, लाइक जरूर कर दे एक बार वीडियो को।
भूषण बिनुना ब्राजिए कविता बनिता मित्य की रचना, ये जो पंक्ति है ये पंक्ति किसकी है? और ये पंक्ति मानी जाती है दोस्तों किसकी? केशवदास की। किसकी मानी जाती है? केशवदास की मानी जाती है, यानी कि आपका जो 3 नंबर है वो बिल्कुल सही है। सी नंबर आपका राइट आंसर है, ठीक है। भूषण बिनुना ब्राजिए कविता बनिता मित्य केशवदास की, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट प्रश्न है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि से रीति काल का आरंभ माना है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि से रीति काल का आरंभ माना है, आपको बताना है। तुलसीदास से माना है, चिंतामणि त्रिपाठी से माना है, केशवदास से माना है, या फिर मतीराम से माना है? बताएं, सभी लोग बताएंगे। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने किस कवि से रीति काल का आरंभ माना है? और आपको पता है नॉर्मल क्वेश्चन अगर आपसे पूछा जाए कि रीति काल के दोस्तों प्रवर्तक कौन है, तब आप क्या लगाते हो? रीति काल के प्रवर्तक केशवदास लगाते हो। लेकिन अगर आपसे नॉर्मल क्वेश्चन पूछा गया है कि दोस्तों रामचंद्र शुक्ल ने रीति काल का प्रवर्तक किससे माना है या रीति काल का आरंभ किससे माना है, तब आप उत्तर लगा देना चिंतामणि। चिंतामणि यानी कि आपका जो 2 नंबर है वो बिल्कुल सही है। और अगर नॉर्मल क्वेश्चन आपसे पूछा जाए कि रीति काल के प्रवर्तक कौन है, तब आपका उत्तर होता है केशवदास, ठीक है, वेरी गुड। नेक्स्ट है, रीति मुक्त कवि कौन है दोस्तों? रीति मुक्त कवि आपको बताना है, देव, बिहारी, पद्माकर या फिर घनानंद। रीति मुक्त कवि कौन है? देव है, बिहारी है, पद्माकर है या फिर घनानंद है? चयन करना है आपको। रीति मुक्त कवि कौन माने जाते हैं? कमेंट में लिखेंगे सभी लोग, रीति मुक्त कवि कौन माने जाते हैं? देव हैं क्या, बिहारी, पद्माकर या फिर घनानंद? तब आपका सीधा उत्तर कहां जाता है? रीति मुक्त में। तो आपको सीधा सीधा पता है कि सर रीति मुक्त है ना, रीति मुक्त बिहारी तो नहीं है, है ना, बिहारी तो रीति सिद्ध है, लेकिन आपका जो घनानंद है, है ना, ये क्या है? ये रीति मुक्त है, यानी कि आपका सीधा उत्तर डी की तरफ चला जाता है। रीति मुक्त आपसे पूछा गया था। कवि कुल कल्प तरु किसकी रचना है? कवि कुल कल्प तरु के रचनाकार कौन माने जाते हैं? कुलपति, चिंतामणि त्रिपाठी, पद्माकर या फिर घनानंद? कवि कुल कल्प तरु अपन ने कई बार पढ़ा है कि कवि को कुल की चिंता, है ना। और एक रचना और पूछी जाती है, कौन सी?
काव्य कल्पद्रुम, है ना। तो काव्य कल्पद्रुम भी पूछी जाती है। तो काव्य कल्पद्रुम रचना किसकी है और कवि कुल कल्पतरु रचना किसकी है? दोनों रचनाएं हैं, अलग अलग हैं, अलग अलग कवियों की हैं, लेकिन कवि कुल कल्पतरु के रचनाकार तो बोले कवि को कुल की चिंता, है ना, कवित्त रत्नाकर और काव्य कल्पद्रुम, ये आपका 2 नंबर सही है, लेकिन आपको काव्य कल्पद्रुम के रचनाकार बताना है कमेंट में कौन है। और यहां पर तो आपका सीधा उत्तर 2 नंबर है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने चिंतामणि त्रिपाठी को रीतिकाल का प्रवर्तक माना है, जो कि बिल्कुल दोस्तों आपका उत्तर 2 नंबर बिल्कुल सही है। ठीक है, द्विजदेव किस परंपरा के कवि है? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, द्विजदेव पूछा ही जाता है, कई बार पूछा गया। तो द्विजदेव किस परंपरा के कवि माने जाते हैं बताइए? रीतिबद्ध हैं, रीति मुक्त हैं, रीति सिद्ध हैं या फिर भक्ति परंपरा? द्विजदेव किस परंपरा के कवि हैं? द्विजदेव किस परंपरा के कवि हैं, ये आपको चयन करना है और आपका उत्तर चला जाता है, है ना, क्या चला जाता है? द्विजदेव हैं दोस्तों रीति मुक्त। रीति मुक्त यानी कि आपका जो बी नंबर है, बी नंबर वो बिल्कुल सही है। द्विजदेव रीति मुक्त काव्यधारा के कवि हैं, बी नंबर आपका राइट आंसर चला जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। अगला क्वेश्चन आपको पता है, अगला क्वेश्चन है अनामिका काव्य किनके द्वारा लिखा गया? अनामिका किसका दोस्तों, किसकी रचना है, ऐसा आपसे पूछा गया तो आप क्या उत्तर लगाएंगे? अनामिका के रचनाकार कौन है? अनामिका किसकी रचना है? अज्ञेय की है क्या, निराला, धूमिल या फिर सुमन? बताएं अनामिका काव्य के रचनाकार कौन है, किसकी रचना है अनामिका? दोस्तों आपने छायावाद पढ़ा है, छायावाद से हर एक एग्जाम में लगभग 5 से 7 क्वेश्चन आपके छायावाद से पूछे जाते हैं, अकेले छायावाद से, है ना। तो अनामिका काव्य किनके द्वारा लिखा गया? तब सभी लोगों को पता है कि सर चाहे अनामिका हो, परिमल हो, है ना, ये जो रचना है ये निराला की है, है ना। नए पत्ते हो, ये सारी सारी रचना किसकी है? निराला की है। और आपका 2 नंबर है जो बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है फूल नहीं रंग बोलते हैं, किसका काव्य संग्रह है? फूल नहीं रंग बोलते हैं, फूल नहीं रंग बोलते हैं काव्य संग्रह के रचनाकार कौन है? केदारनाथ अग्रवाल, नागार्जुन, त्रिलोचन या फिर रघुवीर सहाय? बताएंगे आप लोग। फूल नहीं रंग बोलते के रचनाकार कौन है? जिन भी साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, एक बार लाइक जरूर कर दें, अपने मित्रों तक शेयर कर दें। और दोस्तों एक बहुत अच्छा है कि आप लोगों के लिए एक बढ़िया ऑफर आया है दोस्तों, 1099 में आप दोस्तों कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। यहां पर हिंदी साहित्य की निचोड़ कक्षाएं आपको मिलेंगी, है ना। यहां पर दोस्तों हिंदी साहित्य का संपूर्ण कोर्स आपको मिलने वाला है। यहां पर दोस्तों आपको व्याकरण भी मिलेगा, यहां पर आपको लाइव क्लासें भी मिलेंगी, ठीक है। यहां पर टॉपिक वाइज टेस्ट भी मिलेंगे, ट्रिकी वीडियो भी मिलेंगे, डाउट्स क्लियर वाले वीडियो भी मिलेंगे।
है ना, सारी चीजें मिलने वाली हैं। और साथ ही फूल नहीं रंग बोलते हैं आपसे पूछा गया तो आपने लगा दिया केदारनाथ अग्रवाल। केदारनाथ के फूल नहीं रंग बोलते हैं, बोले सर केदारनाथ के, है ना। सुजान हित कृपा कंद वियोग बेली बल्ली, है ना, किस कवि की रचनाएं हैं बताएं। ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत सरल है। सुजान हित, सुजान हित कृपा कंद वियोग बेली, बताएं ये रचनाएं किसकी हैं। कृपा कंद, कृपा कंद, ये रचनाएं किसकी मानी जाती हैं, है ना। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें सभी लोग, है ना। गुरुवार और दोस्तों रविवार को 2020 टेस्ट सीरीज होती है, आपके लिए बिल्कुल फ्री करवाई जाती है, है ना। और यहां पर सुजान हित आपसे पूछा गया तब आपका उत्तर घनानंद चला जाता है। रीति मुक्त कवि माने जाते हैं दोस्तों घनानंद, है ना। और इनकी रचनाएं पढ़ी हैं अपन ने सुजान हित, कृपा कंद, वियोग बेली, है ना। और दोस्तों इनकी रचनाओं में अपन ने और कौन सी पढ़ी थी इनकी, इश्क लता भी पढ़ी थी इनकी, है ना। इश्क लता भी अपन ने घनानंद की पढ़ी थी। इन रचनाओं को भी याद रखना। ब्रज भाषा का सबसे प्राचीन ग्रंथ कौन सा है, ये क्वेश्चन तो आपका हो गया है। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है, अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन है, 136 का आंसर आप बताएंगे। शंकराचार्य हैं, वल्लभाचार्य हैं, मध्वाचार्य हैं या फिर रामानुजाचार्य हैं। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं बताइए सतीश जी, बताइए उत्तर। अद्वैतवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं, यहां पर तो आपको पता है, है ना। सुनील कुमार जी मोबाइल को ऑफ करके फिर डाउनलोड करो, है ना। अद्वैतवाद के बताना है, जबकि शुद्धाद्वैत के आपको पता है, शुद्धाद्वैत के बाद के कौन माने जाते हैं दोस्तों, वल्लभाचार्य माने जाते हैं, है ना। सभी को पता है द्वैतवाद के मध्वाचार्य माने जाते हैं, है ना। शंकराचार्य दोस्तों अद्वैतवाद के माने जाते हैं, ठीक है, ये तो आपको पता ही है। श्री संप्रदाय के रामानुजाचार्य हैं। विशिष्टाद्वैतवाद के दोस्तों कौन माने जाते हैं, रामानुजाचार्य माने जाते हैं। इनको भी अपन को धीरे धीरे पढ़ते जाना है। निम्न में से व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित है, तो व्याकरण ग्रंथ के रूप में कौन सा प्रतिष्ठित है दोस्तों बताएं। व्याकरण ग्रंथ के रूप में बताएं कौन सा ग्रंथ है जो व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रसिद्ध है, उसके रचनाकार कौन है, उसके रचनाकार कौन है बताएं। कौन व्याकरण ग्रंथ के रूप में प्रतिष्ठित है, उसके रचनाकार कौन है, ये आंसर आपको बताना है। राहुल बेल है, उक्ति व्यक्ति प्रकरण है, वर्ण रत्नाकर या फिर कुबलय माला, चयन करना है आपको, है ना। और बहुत सारे लोगों ने बताया है कि सर उक्ति व्यक्ति प्रकरण ये जो है ये क्या है, ये व्याकरण ग्रंथ है। ये क्या माना जाता है? व्याकरण ग्रंथ माना जाता है। और इसके रचनाकार कौन है? तो इसके रचनाकार कौन है दोस्तों? उक्ति व्यक्ति प्रकरण, है ना। और उक्ति व्यक्ति प्रकरण के रचनाकार आपको जल्दी से लिखना है, जल्दी से बताएं, है ना। वर्ण रत्नाकर तो आपको पता ही है, बोले सर ये वर्ण रत्नाकर तो ज्योतिरीश्वर ठाकुर की रचना है, ठीक है। कुबलय माला आपको पता है किसकी रचना है, और राहुल बेल भी आपको बताना है, जल्दी से बताओ। और बिल्कुल सही है, ये जो उक्ति व्यक्ति प्रकरण है ये व्याकरण ग्रंथ है और ये किसकी है दोस्तों? Damodar Sharma. Very good answer. अगला क्वेश्चन है, हिंदी के प्रारंभिक काल को वीरगाथा काल किसने नाम दिया? इतना सरल क्वेश्चन पूछ लिया गया, बोले सर हिंदी के प्रारंभिक काल को वीरगाथा काल नाम किसने दिया? आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने, आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, राहुल सांकृत्यायन या फिर मिश्र बंधुओं ने। किसने दिया हिंदी के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल? और ऐसे कितने साथी हैं जिनको एडमिशन लेना है, निचोड़ क्लास में पढ़ना है, यानी कि निचोड़ क्लास से तात्पर्य के हिंदी साहित्य में क्या इंपॉर्टेंट है, आदि काल में क्या इंपॉर्टेंट है, भक्ति काल में क्या इंपॉर्टेंट है, आधुनिक काल में क्या इंपॉर्टेंट है, ऐसी चीजें अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो निचोड़ क्लास की अभी लाइव क्लासें चल रही हैं दोस्तों। कल से 2:30 बजे से चलेगी, यानी कि 2:30 से क्लास चलेगी निचोड़ वाली। तो जिनको भी एडमिशन लेना है 1099 में आपके लिए सब कुछ है ना मिलने वाला है। और हिंदी के प्रारंभिक काल को वीर गाथा काल नाम दिया, बोले सर रामचंद्र शुक्ल लगा दो। Very good answer. रंग दे बसंती चोला नाटक के रचनाकार कौन है? अच्छा क्वेश्चन है, रंग दे बसंती चोला ये नाटक किसका है ये आपको बताना है। देखते हैं कौन कौन बता पाता है। सुरेंद्र वर्मा है, मोहन राकेश है, राहुल सांकृत्यायन या फिर भीष्म साहनी। रंग दे बसंती चोला नाटक के रचनाकार कौन माने जाते हैं? रंग दे बसंती चोला ये किसका नाटक है ये भी आपको बताना है। बताएं किसका नाटक है मेरा रंग दे बसंती, रंग दे बसंती चोला। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, रंग दे बसंती चोला आपसे अगर पूछा गया तब आपको सीधा लगाना है। क्या लगाओगे बताइए, देखते हैं। सबसे पहले उत्तर कौन बता रहा है? सतीश जी, बहुत बढ़िया, कितना बढ़िया, बहुत बढ़िया, मजा आ गया दोस्तों। एक नाटक है रंग दे बसंती चोला, भीष्म साहनी, भीष्म साहनी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। डी नंबर आपका बिल्कुल सही है। अगला क्वेश्चन, साकेत में कितने सर्ग हैं? नॉर्मल क्वेश्चन आपसे पूछा गया, साकेत में कितने सर्ग हैं? 15, 11, 12 या फिर 7। साकेत में कितने सर्ग हैं बताएं, साकेत में कितने सर्ग हैं ये आपको बताना है। और आपने पढ़ा है मैथिली शरण गुप्त के बारे में कि सर इनका जन्म हुआ था 1886 में, है ना, चिरगांव जिला झांसी में। इनकी भारत भारती रचना 1912 के कारण इनकी प्रसिद्धि के कारण इन्हें राष्ट्र कवि की उपाधि दी गई महात्मा गांधी के द्वारा, है ना। इन्होंने साकेत दोस्तों महाकाव्य लिखा, जय भारत इन्होंने महाकाव्य लिखा, है ना। और दोस्तों साकेत में सर्ग अगर पूछा गया तो बोले सर 12 लगा लो, 1931 का ये महाकाव्य माना जाता है साकेत। राम काव्य पर आधारित महाकाव्य है दोस्तों, कौन सा? साकेत, है ना। तो यहां पर आपका उत्तर बी की तरफ चला जाता है, 12 सर्ग आपका सही हो जाएगा। बोले सर 12 का चक्कर बड़ा है, मैंने कि क्या क्या? बोले सर 12 अलवार भक्तों की संख्या 12, है ना। साकेत दोस्तों साकेत में सर्ग 12, बोले सर रामानंद के शिष्य भी 12, तुलसीदास की प्रमाणिक रचनाएं भी 12, बोले सर 12 का चक्कर। रामविलास शर्मा का जन्म भी 1912, है ना। बोले सर ये 12 का चक्कर बार बार आता है, है ना, 12 12 12। और तुलसीदास चंदन घिसे के लेखक कौन है? ये रचना बताना, ये रचना है दोस्तों। तुलसीदास चंदन घिसे के लेखक कौन है? विद्यानिवास मिश्र, हरिशंकर परसाई, कुबेरनाथ या फिर इनमें से कोई नहीं? बताएं। तुलसीदास चंदन घिसे के लेखक कौन माने जाते हैं? जिनको भी एडमिशन लेना है, शुरुआत से पढ़ना है, कल से शुरुआत से क्लासें स्टार्ट हो रही हैं और शुरुआत से आप पढ़ सकते हो। रिकॉर्डेड कोर्स भी रहेगा, रिकॉर्डेड कोर्स जब आपको टाइम मिले तो रिकॉर्डेड कोर्स से पढ़िए और लाइव क्लास से शुरुआत से पढ़िए। सारी व्यवस्थाएं हैं दोस्तों, कहीं जाने की आवश्यकता आपको नहीं है। उत्तर यहां पर चला जाएगा दोस्तों। तुलसीदास चंदन घिसे ये जो रचना है ये है दोस्तों किसकी? हरिशंकर परसाई, परसाई जी की है। बी नंबर आपका परसाई जी बिल्कुल सही हो जाएगा। ठीक है, अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। सुलोचना निबंध संकलन है, सुलोचना ये किसका निबंध संकलन है? विद्यानिवास मिश्र का है, हरिशंकर परसाई का है, भारतेंदु हरिश्चंद्र का है। सुलोचना निबंध के रचनाकार कौन माने जाते हैं? अच्छा क्वेश्चन है, बताएं। और लाइक जरूर कर दें दोस्तों, अपने मित्रों तक शेयर करते रहें वीडियो को और इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें। जितनी प्रैक्टिस बने उतनी प्रैक्टिस करो आप लोग, है ना। और यहां पर आपका सही उत्तर चला जाता है, सुलोचना निबंध संकलन के रचनाकार कौन है बताइए, है ना। उत्तर चला जाएगा दोस्तों क्या? हाँ, भारतेंदु जी का है क्या, बताइए जल्दी से। और आपका बिल्कुल सही है भारतेंदु हरिश्चंद्र, यानी कि आपका 3 नंबर जो है वो बिल्कुल सही है। इनका निबंध है, संकलन है दोस्तों सुलोचना, और सी नंबर आपका राइट आंसर, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, कारबऊ किस एकांकी संग्रह है? ये कारबऊ है क्या, बताओ ये क्या है? कारबा है कि कारबऊ क्या है, जल्दी बताओ। ये किसकी एकांकी संग्रह है? अस्क की, विष्णु प्रभाकर, भारतेंदु हरिश्चंद्र या फिर भुवनेश्वर प्रसाद? बताएं सभी लोग।
प्रश्न आपके सामने है, उत्तर भी आपको लिखना है। अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे। कारवां किसकी एकांकी है? और बिल्कुल सही आंसर चला जाता है। बोले सर ये जो एकांकी है ये भुवनेश्वर प्रसाद की है। किसकी? भुवनेश्वर प्रसाद, यानी कि 4 नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है। ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। एक कारवां है दोस्तों, है ना, कारवां। ठीक है, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट है, यहां पर आओ, ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन प्रतिष्ठित है? ऐतिहासिक नाटककार के रूप में, ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन प्रतिष्ठित है? भीष्म साहनी है, मोहन राकेश है, लक्ष्मी नारायण लाल है या फिर जयशंकर प्रसाद हैं। ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन प्रतिष्ठित है? आपको चयन करना है। उत्तर आपका क्या हो जाएगा? ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन प्रतिष्ठित है? ऐतिहासिक नाटककार के रूप में कौन प्रतिष्ठित है? अच्छा क्वेश्चन है, बहुत बढ़िया। और उत्तर सीधा सीधा जाएगा यहां पर। बोले सर ऐतिहासिक नाटककार जयशंकर प्रसाद, है ना। और इनका प्रथम ऐतिहासिक जो नाटक है दोस्तों वो कौन सा है? राजश्री। कौन सा है? राजश्री। इसका रचना काल क्या है? 1915, है ना। इनका प्रथम ऐतिहासिक नाटक माना जाता है। ये ऐतिहासिक नाटककार के रूप में दोस्तों प्रतिष्ठित है। बट पीपल के लेखक कौन है? बट पीपल 145, रामधारी से दिनकर है बट पीपल के, मोहन राकेश, निर्मल वर्मा या फिर राम कुमार वर्मा। बट पीपल के रचनाकार कौन माने जाते हैं? इसका उत्तर आपको चयन करना है। दिनकर हैं, मोहन राकेश, निर्मल वर्मा या फिर राम कुमार वर्मा। बट पीपल ये किसकी रचना है? इतना अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग लाइक कर दें और दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें, है ना। और ऐप से दोस्तों आपको फायदा ही होगा। सप्ताह में 2 दिन 20-20 टेस्ट सीरीज कराई जाती है, बिल्कुल फ्री, बोझ से जुड़ सकते हो, है ना। पेड कोर्स में एडमिशन लेना, निचोड़ कोर्स में एडमिशन लेना तो आप ले सकते हो। निचोड़ क्लासें लाइव चलाई रही हैं। और यहाँ पर बट पीपल अगर आपसे पूछा गया तो ये दिनकर की रचना है दोस्तों, है ना। और दिनकर की आपने बहुत सारी रचनाएं पढ़ी हैं। सबसे पहले तो यही कि 1908 में इनका जन्म हुआ था। कौन का? दिनकर जी का, ठीक है। तो ये आपको कभी नहीं भूलना है दिनकर जी का। परशुराम की प्रतीक्षा आपको कभी नहीं भूलना है। उर्वशी इनकी रचना कभी नहीं भूलना है दिनकर जी की, ठीक है। अगले क्वेश्चन की ओर जाते हैं। अगला क्वेश्चन है यहाँ पर दोस्तों, आत्मा राम की टेंटें, आत्मा राम की टेंटें निबंध के रचनाकार कौन है? आत्मा राम की टेंटें निबंध के रचनाकार कौन है? बताइए। आत्मा राम की टेंटें निबंध में, सॉरी, आत्मा राम की टेंटें निबंध में आत्मा राम के प्रतीक हैं, आत्मा राम के प्रतीक हैं तो कौन है? आत्माराम की टेंटें निबंध में आत्माराम के प्रतीक कौन है? गोपाल गोविंद नारायण मिश्र हैं, गोपाल राम गहमरी हैं, महावीर प्रसाद द्विवेदी या फिर बाल मुकुंद गुप्त। बताएं।
आत्माराम की टेटे निबंध में आत्माराम के प्रतीक कौन है, बताएं। और बहुत बढ़िया आंसर आया है कि सर आत्माराम की टेटे है ना, ये दोस्तों बाल मुकुंद गुप्त हैं, है ना। बाल मुकुंद गुप्त ने दोस्तों एक पत्र के माध्यम से, है ना, महावीर प्रसाद द्विवेदी की आलोचना की थी। फिर दोस्तों एक आत्माराम टेंटे नाम से एक निबंध लिखा गया था और इसमें दोस्तों ये प्रतीक है कौन, आत्माराम की टेटे, बाल मुकुंद गुप्त। इन्हें द्विवेदी युग और भारतेंदु युग के बीच की कड़ी का कवि कहा जाता है, इसको भी अपन को याद करना है। नेक्स्ट है मुझे चांद चाहिए उपन्यास के लेखक कौन है? मुझे चांद चाहिए ये किसका उपन्यास है? विक्रम सेठ का है, सुरेंद्र वर्मा, रांगे राघव या फिर अरुंधति राय। किसका निबंध है? हिमांशु जी, अनिल तिवारी जी, बताइए। मुझे चांद चाहिए ये किसका निबंध है, सभी लोगों को बताना है, ठीक है। और मुझे चांद चाहिए ये जो निबंध है दोस्त, उपन्यास है, सॉरी उपन्यास है, ये किसका उपन्यास है? विक्रम सेठ, सुरेंद्र वर्मा, रांगे राघव या फिर अरुंधति राय। इतना अच्छा क्वेश्चन है, मुझे चांद चाहिए। बोले सर मुझे चांद चाहिए तो सुरेंद्र वर्मा। इंद्र से पूछो, बोले इंद्र, सुरेंद्र का, इंद्र का पर्यायवाची है सुरेंद्र, है ना, तो इंद्र का पर्यायवाची सुरेंद्र और चांद चाहिए तो इंद्र से पूछो, फिर इंद्र देंगे सुरेंद्र, सुरेंद्र, ठीक है। बी नंबर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है आपका आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारित है? किसकी जीवनी पर आधारित है? ये एक चीज है कि आवारा मसीहा विष्णु प्रभाकर की है दोस्तों, विष्णु प्रभाकर की ये जीवनी है, विष्णु प्रभाकर लिखित जीवनी है, लेकिन ये किसके जीवन पर आधारित है वो आपको बताना है। प्रेमचंद के जीवन पर है, बंकिम चंद्र के जीवन पर है, शरत चंद्र या फिर रविंद्रनाथ ठाकुर के जीवन पर आधारित है। आवारा मसीहा किसकी जीवनी पर आधारित है ये आपको बताना है। और बिल्कुल सही उत्तर चला जाता है दोस्तों, क्या चला जाता है? आवारा मसीहा शरत चंद्र, शरत चंद्र के जीवन पर आधारित है। और आपका जो 3 नंबर है, सी नंबर है, वो बिल्कुल सही है, है ना। सी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। विष्णु प्रभाकर कृत माना जाता है दोस्तों, है ना। जुलूस उपन्यास के लेखक कौन है? जुलूस किसका उपन्यास है आपको बताना है। जुलूस उपन्यास के लेखक कौन है? फणीश्वरनाथ रेणु, कमलेश्वर, मोहन राकेश या फिर नागार्जुन। जुलूस किसका उपन्यास है? अच्छा क्वेश्चन है, सभी लोग बताएंगे। और सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लें जिन भी साथियों ने, और जो भी हमारे साथी पैड वाले साथी हैं उनको हम बता दें कल से 2:30 बजे से आपकी निचोड़ कक्षा चलेगी, निचोड़ क्लासें चलेंगी। आदिकाल में क्या महत्वपूर्ण है, भक्ति काल में ये चलेंगी, ठीक है। और दोस्तों आपकी 5 बजे तो यथावत क्लास चल ही रही है, शाम को 6:30 बजे से अपन शुरुआत से अध्ययन करेंगे, शुरुआत से हिंदी साहित्य के इतिहास लेखन से, ठीक है। तो ये आपका शेड्यूल है, इससे आप दोस्तों फॉलो करते रहें। लिंक आपके ग्रुप में पहुंचती है, ऐप पर पहुंचती है। जुलूस उपन्यास के लेखक कौन है? तो फणीश्वरनाथ रेणु है।
एक नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, एक नंबर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुरंग में सुबह है उपन्यास के लेखक कौन है? सुरंग में सुबह है उपन्यास के लेखक कौन है, ये आपको चयन करना है, है ना। बताइए, मिथिलेश्वर, सुरंग में सुबह है, कमलेश्वर, मोहन राकेश या फिर संजीव। सुरंग में सुबह उपन्यास के लेखक कौन माने जाते हैं? उत्तर आपको बताना है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, बढ़िया क्वेश्चन है और आपने बिल्कुल सही बताया है कि सर मिथिलेश्वर, सुरंग में सुबह है के रचनाकार हैं कौन? मिथिलेश्वर हैं, है ना। ये एक नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है, ये एक आपका बिल्कुल सही, सुरंग में सुबह है मिथिलेश्वर, ठीक है, वेरी गुड, बहुत बढ़िया आंसर। सभी लोग वीडियो को लाइक जरूर करेंगे, है ना, और इसी प्रकार से अध्ययन करते रहेंगे दोस्तों। और जिन भी साथियों ने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेंगे और जुड़े रहें। और यहाँ पर 2020 जो टेस्ट सीरीज होती है उस टेस्ट सीरीज से भी आप लोग जुड़ सकते हैं, है ना। Self study classes app download आपको करना होगा। जो भी हमारे हिंदी साहित्य के साथी हैं सभी साथी, है ना। और ये निचोड़ क्लासें चल रही है, निचोड़ क्लास से आप दोस्तों एडमिशन ले सकते हैं और निचोड़ क्लासें पढ़ सकते हैं, है ना। चतुर्थ बैच यानी कि 1 जुलाई से स्टार्ट होने वाला है चतुर्थ बैच, तो इस चतुर्थ बैच में भी दोस्तों आप जुड़ सकते हो और अपना अध्ययन शुरुआत से कर सकते हो, जहां पर विस्तृत अध्ययन, टेस्ट, ट्रैक, ये सारी चीजें आपको मिलने वाली हैं, ठीक है। अब यहां पर देखते हैं अपन, ये बड़ा ऑफर है, अभी ऑफर है आपके लिए 1099। अब आपको 2-3 हजार फीस नहीं भरनी है, आपको मात्र 1099 रुपए फीस भरनी है और दोस्तों इसमें आप आराम से पढ़ सकते हो, ठीक है, ठीक है। ओमाई दबंग जी, अर्चना जी, निरुपमा दारसू जी, वेरी गुड, रश्मि पाठक जी, रीनू जी, शिवांश जी, अखिलेश जी, आकांक्षा जी, आकाश जी, ठीक है, मीनू, हेमानी, जगदीश जी, विवेक यादव जी, सरोज जी, प्रमिला, ममता जी, उदय जी, ठीक है, नीलम कुमारी, हेमा जी, धन्यवाद सभी साथियों को। कल्पना, मनीषा, विजय लक्ष्मी जी, ठीक है, बबीता, मीनाक्षी, राधिका, मधु जी, मोहित, आकाश जी, राकेश, रश्मि पाठक, बीनू जी, अनिल जी, रीता जी, ठीक है, बबीता जी, उदय जी, ज्ञानेश, आरती जी, संजय यादव जी, वेरी गुड, ममता जी, ज्योति पापनी जी, रचना लाली जी, ललिता जी, रीता जी, कार्तिक, पूजा वर्मा जी, राधिका, मधु जी, बबीता जी, गीतिका जी, है ना, अमिता जी, वेरी गुड, पूनम, अर्शदीप जी, अंजू जी, रचना हिंदी क्लासेस जी, बहुत बढ़िया, बिल्कुल, नरेश भट्ट जी, संजय पाठक जी, नव्या जी, सभी साथियों को, लवकुश जी, राजेश जी, ठाकुर, रामकिशन जी, विवेक कुमार जी, बासु जी, बीनू, मनीषा, राजकुमारी, वंदना जी, प्रेमशिला जी, आनंद जी, उमेश जी, Renuka ji, Devendra, Poonam, Sharmila ji, Kumkum ji, very good, Vivek Kumar, Ekta ji, सभी साथियों को, अनिल तिवारी जी, स्नेहा शिवानी जी, पूजा अश्वनी, प्रीति जी, सूरज सिंह जी, कृष्णा, हेमलता, आशीष, राधिका जी, वेरी गुड, प्रवीण ओझा जी, राम मूरत, ओमदेव जी, उमेश जी, है ना, राजेश जी, अंजलि, देवेंद्र, निर्मला यादव जी, सभी साथियों को धन्यवाद। जुड़े रहें, लाइक करते रहें। जिनको भी एडमिशन लेना अच्छा मौका है और आप पढ़ सकते हो, लाइक कर सकते हो, शेयर कर सकते हो, ठीक है। सभी साथियों को धन्यवाद। जय हिंद।